फ्रेंड्स, अपने पिछली क्लास में हम लोगों ने महासागर की तलीय आकृतियों को समझा था, जैसे कि कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होता है, कॉन्टिनेंटल स्लोप क्या होता है, इन चीज़ों को डिस्कस कर लिया था। अब देखिए, आज के वीडियो में हम लोग जो मुख्य मुख्य महासागर हैं इनकी तलीय आकृतियों को देखेंगे। तो देखिए, ये हमारे सिलेबस का एक हिस्सा है और सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि जो अटलांटिक महासागर है इसकी तलीय आकृति कैसी है, यानी कि इसका शेल्फ कैसा है, स्लोप कैसा है, इन चीज़ों को समझेंगे। तो देखिए, अटलांटिक महासागर पश्चिम में उत्तर और दक्षिण अमेरिका, यानी कि देखिए जो पश्चिमी तट है अटलांटिक महासागर का जो पश्चिमी हिस्सा है वहाँ पर क्या है, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका, और पूर्वी हिस्सा में क्या है, यूरोप और अफ्रीका। तो पश्चिम में उत्तर और दक्षिण अमेरिका है तथा पूर्व में यूरोप और अफ्रीका के बीच स्थित है। 8.2 करोड़ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, यानी कि 8.2 करोड़ वर्ग किलोमीटर इसका क्या हो गया, एरिया हो गया। ये विश्व के भौगोलिक क्षेत्र का 1/6 भाग और प्रशांत महासागर के क्षेत्रफल का आधा है, यानी कि इसका जो अटलांटिक महासागर का क्षेत्रफल है वो प्रशांत महासागर का आधा है। जो महासागर है ये अंग्रेजी अक्षर एस का आकार दिखाता है। तो देखिए, आपको साफ साफ दिख रहा है, यहाँ पर एक एस जैसा बन रहा है, जैसे हम लोगों का एस लेटर होता है वैसा ही ये महासागर है। और इससे क्या समझ में आता है कि दोनों तरफ के जो भूखंड हैं, दोनों तरफ की जो जमीनें हैं, ये कभी आपस में जुड़ी नहीं होंगी। तो प्लेट टेक्टोनिक में, वेगनर के सिद्धांत में इन चीज़ों को हम लोगों ने समझा है। यह महासागर उत्तर और दक्षिण अमेरिका के विस्थापन के कारण प्लेट विवर्तनिकी के परिणाम स्वरूप बना था। तो ये जो प्लेटों में विस्थापन हुआ प्लेट टेक्टोनिक की वजह से ये महासागर बना। ये उत्तर में आर्कटिक महासागर और दक्षिण में दक्षिणी महासागर से जुड़ता है। तो उत्तर में इसके कौन सा सागर है, आर्कटिक, और दक्षिण में कौन सा है, दक्षिणी महासागर। अतः ये उत्तरी और दक्षिणी दोनों भागों की ओर खुला हुआ है। अटलांटिक महासागर में अनेक सीमांत सागर जैसे कि भूमध्य सागर, अटलांटिक महासागर में कुछ सीमांत सागर जैसे भूमध्य सागर, वेडेल सागर, नोर्डिक सागर वगैरह शामिल हैं। महासागर का पूर्व पश्चिमी विस्तार काफी परिवर्तनीय है। ये 35 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पे बहुत ज़्यादा चौड़ा है, यानी अगर 35 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पे इसकी चौड़ाई की बात करें तो 5950 किलोमीटर के आसपास है। वहीं पे अगर हम लोग भूमध्य रेखा की ओर जाएं तो ये कुछ आपको पतला दिखाई देगा, और फिर से जब आप उत्तर की तरफ आएंगे तो ये 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास इसकी जो चौड़ाई है फिर से 4800 किलोमीटर हो जाती है, क्योंकि एस के आकार का है। तो आपको क्या दिखाई देगा, उत्तर में चौड़ा है और दक्षिण में भी चौड़ा है। लेकिन जो बीच का हिस्सा है, यहाँ वाला हिस्सा, ये आपको कैसा दिखाई देगा? ये आपको यहाँ पर पतला दिखाई देगा। तो अब देखिए बात करते हैं सबसे पहले जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है अटलांटिक महासागर का, यानी कि महाद्वीपीय मग्न तट की बात करते हैं। तो अटलांटिक की पूरी तटरेखा पर 200 मीटर से कम गहराई का महाद्वीपीय मग्न तट पाया जाता है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो 2 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक होती है। इसकी जो गहराई है वो 200 मीटर से कम रहती है। जो चौड़ाई है वो 2 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक है। और कुछ ऐसे भी स्थान हैं जहां पर ये जो हमारा शेल्फ है ये 400 किलोमीटर तक चौड़ा है। अब देखिए जो शेल्फ है कहाँ पर ज़्यादा चौड़ा मिलता है, कहाँ पर पतला मिलता है, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। जैसे जहाँ पर नदी के मुहाने होते हैं वहाँ पर शेल्फ चौड़ा होता है। तो इस तरह से हम लोगों ने कुछ नियम देखे थे कि कहाँ पर जो शेल्फ है वो चौड़ा होता है और कहाँ पर पतला सकरा होता है। तो कुछ स्थानों पे 400 किलोमीटर से भी अधिक की चौड़ाई होती है शेल्फ की, और कुछ ऐसे भी स्थान हैं जहां पर अटलांटिक महासागर का जो शेल्फ है वो 2 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक चौड़ा है। सबसे ज़्यादा जो व्यापक मग्न तट है न्यू फाउंडलैंड है, ग्रीनलैंड है, आइसलैंड है और बाहिया से लेकर अटलांटिका तक पाए जाते हैं। यानी कि ये जो एरिया है यहाँ पर इस पूरे एरिया में बहुत ज़्यादा व्यापक आपको शेल्फ मिलेगा। यद्यपि ये उन तटों पर सकरा है जहाँ पर्वत तटों के समीप होते हैं। देखिए ये चीज़ हम लोगों ने देखी थी कि जहाँ पर सागर के तट के समानांतर में पर्वत श्रेणियाँ होती हैं वहां पर आपका जो महाद्वीपीय मग्न तट या कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो सकरा होता है। तो ये वहां पर सकरे मिलेंगे, जाहिर सी बात है जहां पर पर्वत तट है। उदाहरण के लिए अफ्रीकी समुद्री तट पर बिस्क की खाड़ी से केप ऑफ गुड होप तथा 5 डिग्री से 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य का जो ब्राजीली मग्न तट है, यानी कि ये वाला जो पूरा मग्न तट का हिस्सा है ये आपको सकरा मिलेगा। अनेक सीमांत सागर और द्वीप अटलांटिक के महाद्वीपीय मग्न तट में पाए जाते हैं। तो बहुत सारे सीमांत सागर जो हैं, जो छोटे छोटे द्वीप हैं, वो अटलांटिक के महाद्वीपीय मग्न तट का हिस्सा है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ का हिस्सा है। सीमांत सागरों में कौन कौन आ जाती है? जैसे हुडसन की खाड़ी है, बाल्टिक सागर है, दक्षिणी सागर है, डेविस जलडमरू मध्य है, डेनमार्क जलडमरू मध्य है, फिर जिब्राल्टर जलडमरू मध्य है, भूमध्य सागर, कैरिबियन सागर है, मैक्सिको की खाड़ी है। ये सारे आपके जो अटलांटिक महासागर है इसी के सीमांत सागर हैं। और यहाँ पर द्वीप आपको कौन कौन से मिल जाएंगे इसके कॉन्टिनेंटल शेल्फ में? अटलांटिक महासागर के कॉन्टिनेंटल शेल्फ में आपको जो एजोर्स है, एक्सेंशन है, ट्रिस्टान डा कुन्हा है, फॉकलैंड है, शटलैंड है, शटलैंड के ऊपर एक मूवी भी बनी हुई है, सेंट हेलेना है। तो इस तरह के कई सारे आपको छोटे छोटे जो द्वीप हैं वो अटलांटिक महासागर के शेल्फ में मिलेंगे।
अब देखिए बात करते हैं अटलांटिक महासागर के मध्य अटलांटिक कटक की, यानी कि जो इसकी मिड ओशियनिक रिज है, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, व्हाइट कलर से दिखाई गई है, ये जो मिड ओशियनिक रिज है, अब इसके बारे में कुछ बातें करते हैं। तो अटलांटिक की सबसे स्पष्ट आकृति मध्य अटलांटिक कटक है, जो अपसारी क्षेत्र अथवा रचनात्मक प्लेट किनारों को प्रदर्शित करती है। तो जो मिड ओशियनिक रिज है ये क्या दिखाती है? रचनात्मक प्लेट किनारे, यानी कि आप कह सकते हैं डाइवर्जेंट बाउंड्रीज को। यह उत्तर में आइसलैंड से लेकर दक्षिण में बॉवेट द्वीप तक विस्तारित है। ये जो है 14,450 किलोमीटर की दूरी तक फैली हुई है। इसे भूमध्य रेखा के उत्तर में डॉल्फिन उभार और दक्षिण में चैलेंजर उभार कहते हैं। तो इसके ये नाम हो गए। उत्तर में इसको किस नाम से जानेंगे? जो आपकी भूमध्य रेखा है, जो 0 डिग्री है, उसके उत्तर में ये जो रिज का हिस्सा है, जो मिड ओशिनिक रिज है, इसको कहते हैं डॉल्फिन उभार। और जो साउथ में है, जो आपकी विषुवत रेखा के दक्षिण में है, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं चैलेंजर उभार या चैलेंजर राइज। अच्छा देखिए, ये जो हमारी रिज है ये आगे चल के बहुत सारी शाखाओं में विभाजित हो जाती है, जैसे कि न्यू फाउंडलैंड रिज यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, इसी तरह से सिएरा लियोन रिज दिखाई दे रही है। इधर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे अटलांटिक इंडियन रिज दिखाई दे रही है। तो इस तरह से ये यहाँ पर आपको वाल्विस रिज दिखाई दे रही है। तो यानी कि कुल मिलाकर ये कई सारी रिजेस में डिवाइड आपको दिखेगी। जो मिड अटलांटिक रिज है ये आगे चल के आपको कई सारी शाखाओं में विभाजित दिखेगी। और ये आपको किस दिशा में दिखेंगे, जो विभाजन है ये किस दिशा में दिखेंगे? मुख्य कटक के पूर्व और पश्चिम में। जैसे कि जो सिएरा लियोन रिज हो गई ये पूर्व में हो गई, वहीं पे जो न्यू फाउंडलैंड रिज है वो मिड अटलांटिक रिज के पश्चिम में हो गई, इस दिशा में हो गई। तो ये अब देखिए क्वेश्चन आ रहा है, ये रिज कहाँ से आई? तो दो अलग अलग चीजें मानी जाती हैं कि या तो जो अंतर प्लेट गतियां हुई, यानी कि प्लेटों के बीच में जो गतियां हुई उसकी वजह से ये रिजेस का निर्माण हो गया। दूसरी एक थ्योरी है कि जो महाद्वीपीय उभार है उसका भौगोलिक विस्तार हुआ। महाद्वीपीय उभार के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो ये माना गया कि जो महाद्वीपीय उभार है, क्योंकि उसका भौगोलिक विस्तार हुआ, वो ज्योग्राफिकली और क्षेत्र में फैला, जिसकी वजह से ये जो आपको न्यू फाउंडलैंड रिज है, सिएरा लियोन रिज है, इस तरह की रिज दिखाई देती हैं। तो देखिए बेसिकली आपका ये जो महाद्वीपीय उभार है ये कहाँ से आता है? महाद्वीपीय उभार आता है निक्षेप से। किन चीज़ों के निक्षेप का मतलब होता है एक तरह से चीज़ों का जमा हो जाना, जो अवसाद है उसका जमा हो जाना। तो ये निक्षेपण, ये डिपोजिशन कैसे होता है? जो मग्न ढालों के तले में आकर के जो आपका शेल्फ है, शेल्फ के तल में आकर के जो पंख है, जो मिट्टी है, वो जब जमा हो जाती है तो इससे महाद्वीपीय उभार बन जाता है और यही महाद्वीपीय उभार जब फैलता है तो ये आपका रिज के रूप में दिखाई देता है। तो दो थ्योरी हम लोगों ने देख ली, एक तो महाद्वीपीय उभार के प्रसार की वजह से, भौगोलिक विस्तार की वजह से, और दूसरी थ्योरी हम लोगों ने क्या देखी, ये भी हो सकता है कि अंतर प्लेट गतियों की वजह से ये रिजेस बनी हो। तो अब देखिए ये जितनी भी रिजेस हैं उसके बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है। जैसे कि जो न्यू फाउंडलैंड उभार है उसके बारे में बताया गया है कि ये मध्य कटक से टेलीग्राफिक पठार के पश्चिम तक लगभग 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक फैली है और ऊपर न्यू फाउंडलैंड तक पाई जाती है। तो बेसिकली आपको इनकी जो लोकेशन है वो याद होना चाहिए। अब यहाँ पर जितनी भी आपकी रिजेस दी गई हैं उसको आप यहाँ पर लोकेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको जो रियो ग्रांड रिज है वो भी दिखाई गई है। तो जितनी भी ये आपको राइजेस हैं वो दिखाए गए हैं, इसको आप मैप में लोकेट करिए और इसको बेसिकली आपको याद करना पड़ेगा कि कौन सा रिज का जो प्रसार है वो कहाँ पर है। तो इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन पर आप ध्यान दीजिए। अब आते हैं अटलांटिक महासागर के द्रोणी अथवा बेसिन के ऊपर। तो देखिए जो मिड ओशनिक रिज है या मध्य अटलांटिक कटक है, ये अटलांटिक महासागर को दो प्रमुख बेसिन में डिवाइड करती है। तो देखिए अटलांटिक महासागर के दो हिस्से हो रहे हैं, एक इधर वाला हिस्सा, एक इधर वाला, बीच में आपकी रिज है और इससे अटलांटिक महासागर दो हिस्सों में बट गया है। तो एक पूर्वी बेसिन हो गया, एक पश्चिमी बेसिन हो गया। विशाल महासागरीय तल महासागरीय बेसिन अथवा गहरे महासागरीय मैदानों द्वारा आच्छादित रहता है। तो जो हमारा ये महासागरीय तल है, इसमें आप कह लीजिए कि जो गहरे सागरीय मैदान है वो पाए जाते हैं। मैदानों के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा है, इसीलिए देखिए ये चीज़ें एक सीक्वेंस में होती हैं। तो ऐसे बेसिनों की भौगोलिक निरंतरता कटक और महाद्वीपीय उभारों द्वारा बाधित होती है। तो ये जो बेसिन है, ये बेसिन वैसे तो आपको एक निरंतरता में मिलेंगे, समतल होते हैं, लेकिन इसमें आपको कटक यानी रिजेस भी मिल जाएंगी और राइजेस भी मिल जाएंगे, कॉन्टिनेंटल राइज मिल जाएंगे, रिजेस मिल जाएंगी। तो इसकी वजह से जो ये एक इन बेसिनों की जो भौगोलिक निरंतरता है वो बाधित होती है। जैसे कि यहाँ पे आपको बरमूडा राइज दिख रहा है, तो इस तरह के इसके बीच बीच में राइज वगैरह भी आ जाते हैं। इसके फलस्वरूप गहरे सागर के समतलीय क्षेत्र उपविभाजित हो जाते हैं, यानी कि गहरे सागर में ये जो समतल क्षेत्र है इसमें विभाजन हो जाता है, कहीं पर एक रिज है, कहीं पे दूसरी रिज है, तो इस तरह से ये विभाजित हो जाते हैं। पश्चिमी अटलांटिक बेसिन 4 बेसिनों में विभाजित है, जबकि पूर्वी अटलांटिक बेसिन 8 उप बेसिनों में विभाजित है। तो देखिए पूर्वी और पश्चिमी का क्या मतलब है? पूर्वी का मतलब है कि जो मिड अटलांटिक रिज से ईस्ट का हिस्सा हो गया, और पश्चिमी का मतलब है मिड अटलांटिक रिज से जो आपका पश्चिम का हिस्सा हो गया। तो पूर्व वाला जो हिस्सा है वो 8 भागों में डिवाइडेड है, 8 उप बेसिनों में डिवाइडेड है, और जो पश्चिम वाला हिस्सा है ये 4 बेसिनों में डिवाइडेड है। अब देखिए यहाँ से फिर से एक बार जो चीज़ें हैं वो रटने वाली हैं, यानी कि जो बेसिन है उसके बारे में बताया गया है, तो इसको आप याद कर लेंगे अपने आप। देखिए इसको मिस मत करिएगा क्योंकि यहाँ पे समझाने का कुछ नहीं है, तो इसलिए ये मैं आप पर छोड़ रहा हूँ, लेकिन इसको याद करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मान लीजिए आपसे पूछा जाता है कि अटलांटिक महासागर के बेसिन का वर्णन कीजिए, आपको 250 शब्दों में इसका वर्णन करना है, तो ऐसे में आपको ये सारी चीज़ें पता होना चाहिए, ये पूरा कंटेंट आपको याद होना चाहिए, तभी आप 250 शब्दों में इसका वर्णन कर पाएंगे, यानी बेसिन और उसके उप बेसिन। अब देखिए थोड़ी सी बात कर लेते हैं अटलांटिक महासागर के गर्त की। तो किसी नवीन वलन गतिविधि ना होने के कारण अटलांटिक महासागर में गर्त कम प्रभावी है, यानी कि उतने ज़्यादा आपको गर्त नहीं मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर कोई फोल्डिंग नहीं हो रही है, कोई वलन की गतिविधि नहीं हो रही है। जहाँ पे वलन होगा वहाँ पर गर्त भी मिलेगा। इस चीज़ को हम लोग पढ़ चुके हैं प्लेट टेक्टोनिक में। तो मरे ने अटलांटिक में 19 गर्त की रिपोर्ट दी, यानी कि मरे ने कहा कि 19 गर्त आपको अटलांटिक में मिलेंगे जो 5000 मीटर से नीचे की गहराई में स्थित हैं। इनमें से जैसे नेयर्स गर्त है, पुएर्टो रिको गर्त है, रोमोंचा गर्त है। इसमें अब जैसे नेयर्स गर्त है तो अमेरिकी बेसिन के मध्य में, जबकि जो पुएर्टो रिको गर्त है ये पुएर्टो रिको के पूर्व में स्थित है। रोमांचा गर्त जो है ये भूमध्य रेखा पर स्थित है और ये वास्तव में मध्य कटक को विभाजित करता है। तो ये कुछ इसकी डिटेलिंग हो गई जिसको आपको याद ही बेसिकली रखना होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो अब जैसे महासागर का तल है तो इसमें जो नाम है उसको तो आपको याद ही करना पड़ेगा।